आज की वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले Cubelelo Velocity Lube और इस ल्यूब को यूज़ किस तरह करते हैं और अप्लाई करने के बाद एक रूबिक्स क्यूब की स्पीड और स्टेबिलिटी में क्या डिफरेंस आता है और क्या आपको इस ल्यूब को परचेज़ करना चाहिए कि नहीं, सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर देखें। स्वागत है आपका BLegend में। Let's get started. तो सबसे पहले बात करते हैं हम बॉक्स के ऊपर के कंटेंट की। तो ये है Cubelelo प्रीमियम क्यूब लुब्रिकेंट्स वाली सीरीज़ का वेलोसिटी। इसके अंदर आपको और दो वेरिएंट्स मिलते हैं जो कि है क्लासिक और न्यूक्लियस। इसके अंदर आपको फाइव एम एल लुब्रिकेंट मिलता है और जो थर्ड और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है विस्कोसिटी। विस्कोसिटी यानी ल्यूब की थिकनेस। तो यहाँ पे आपको कुछ ड्रॉपलेट्स देखने मिल रहे हैं, तो इसका क्या मतलब है? तो जैसे यहाँ पे ड्रॉपलेट्स बढ़ते जाएंगे ल्यूब की जो थिकनेस है वो बढ़ती जाएगी। तो वेलोसिटी में आपको ओनली वन ड्रॉपलेट मिलता है, इसका मतलब ये वेट वन है और जो वेट वन ल्यूब होते हैं वो काफ़ी थिन होते हैं और जैसे यहाँ पे ड्रॉपलेट्स बढ़ते जाएंगे ल्यूब थिक होता जाएगा। और जैसे कि आपको बताया इसके अंदर आपको प्रीमियम क्यूब लुब्रिकेंट्स में और दो वेरिएंट्स मिलते हैं जो कि है क्लासिक और न्यूक्लियस। उनके वेट है थ्री और फाइव। बट मैं पर्सनली प्रीफर करता हूँ थिन ल्यूब्स को, क्योंकि थिन ल्यूब रूबिक्स क्यूब की स्पीड को काफ़ी ज़्यादा इन्हांस कर देते हैं और जो थिक ल्यूब्स होते हैं उनसे रूबिक्स क्यूब की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, लेकिन जो स्पीड है वो कंपैरेटिवली काफ़ी स्लो हो जाती है। तो हम कहाँ पे अप्लाई करते हैं थिन ल्यूब और थिक ल्यूब, आप ये सोच रहे होगे। तो थिन ल्यूब्स जैसे कि आपको बताया स्पीड इन्हांस करता है, तो हम इसे पीसेस पे अप्लाई करते हैं रूबिक्स क्यूब की। और जो थिक ल्यूब्स होते हैं वो स्टेबिलिटी के लिए मेन होते हैं, तो वो हम अप्लाई करते हैं कोर में, जिससे कि हमें काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी मिल जाए। तो अभी हम देख लेते हैं बॉक्स के अंदर के कंटेंट को भी कि आपको बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मिलती है। तो बॉक्स के अंदर आपको दो चीज़ें मिलती है। फर्स्ट तो है ये हमारी सीरीन, जिसके अंदर आपको फाइव एम एल ल्यूब्रिकेंट मिलता है, और जो सेकंड चीज़ है वो है ये ग्रीन कलर के टिप, जिसे हमें यहाँ पे लगाना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अभी सील्ड है। ये वाले कैप को निकाल के आपको ये जो ग्रीन कलर की टिप है इसे यहाँ पे लगाना पड़ेगा ल्यूब को यूज़ करने के लिए। तो ये है मेरा three by three mischief Rubik's cube, जिसके अंदर मैंने बहुत टाइम से कोई भी ल्यूब अप्लाई नहीं किया, जिससे कि काफ़ी रफ हो गया है और बीच बीच में इसके अंदर कभी कभी लॉकअप्स भी आ जा रहे हैं। तो अभी इसके अंदर आपको अप्लाई करके बताऊँगा हमारा वेलोसिटी ल्यूब, और साथ ही साथ बताऊँगा कि आप इसको किस तरह अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने के बाद आपको क्या क्या इसके अंदर चेंजेस दिखते हैं। तो सबसे पहले आपको ये ट्रांसपेरेंट सा ऊपर कैप है इसे निकालना पड़ेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं सील्ड है, आप इसे प्रेस नहीं कर सकते। तो आपको सबसे पहले इसे ओपन करना है और ये ग्रीन कलर की जो टिप है इसे आपको टॉप पे लगानी है, जिससे आप इसे यूज़ कर सकें। तो इसको आपको किस तरह ओपन करना है, अगर आप इसको इस तरह पकड़ेंगे और उसके बाद इसको खोलेंगे तो ये जो ल्यूब है ये गिर जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं ल्यूब पूरा फुल टॉप तक के है। तो सबसे पहले आपको इस सीरीज को वर्टिकली पकड़ना है, उसके बाद आपको ये जो टिप है इसको पकड़ के एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, जिससे कि ये निकल जाएगा। आपको केयरफुली करना है कि ल्यूब गिर ना जाए, क्योंकि फुल है, आप देख सकते हैं टॉप तक के। तो ये मैंने निकाल दिया हूँ, इसको बाजू में रख देते हैं और अभी जो हमारी ग्रीन कलर की टिप है इसको इधर लगा देते हैं।
तो इसको आपको क्लॉकवाइज घुमाना है ग्रीन वाले टिप को, जिससे कि ये फिट हो जाएगी। तो ल्यूब अप्लाई करने से पहले आप अपने रूबिक्स क्यूब को अच्छे से अंदर से क्लीन कर लीजिए, क्योंकि अंदर बहुत सारी डस्ट रहती है, वो सब आप क्लीन करने के बाद अगर अपने ल्यूब को अप्लाई करेंगे तो वो काफ़ी इफेक्टिव रहेगा। तो इसके अंदर आपको दो मेथड्स मिलते हैं ल्यूब को अप्लाई करने के। तो सबसे पहले मेथड में आप इस तरह एक पीस को पुल करते हैं और जितने भी ड्रॉपलेट्स आपको अप्लाई करने होते हैं, जैसे तीन या चार ड्रॉपलेट्स अगर आपको अप्लाई करने हैं तो तीन या चार ड्रॉपलेट्स आप यहीं पे डाल देंगे, यहीं पे अप्लाई कर देंगे। उसके बाद अपने रूबिक्स क्यूब को अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे कि जो ल्यूब है वो अच्छे से स्प्रेड हो जाए। बट पर्सनली मैं ये मेथड को यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि इसके अंदर बहुत टाइम लग जाता है ल्यूब को स्प्रेड करने के लिए। तो जो सेकेंड मेथड है जो कि मैं यूज़ करता हूँ, उसमें आप जो लेयर्स है उसको कुछ इस तरह आप प्लेस करते हैं, जिससे कि जो अंदर वाला पोर्शन है पीसेस का वो आप अच्छे से देख सकें। और जितने भी ड्रॉपलेट्स आपको अप्लाई करना है, जैसे कि तीन या चार ड्रॉपलेट्स अप्लाई करने हैं, तो वो आप अलग अलग पीसेस पे अप्लाई कीजिए, जिससे कि अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। तो आपको पहले यहाँ से पुश करना होगा जिससे कि ल्यूब निकलेगा। तो ये वाली पीस में मैं अप्लाई करता हूँ, एकदम आपको छोटे छोटे से ड्रॉपलेट्स अप्लाई करने हैं। तो ये गलती से मैंने ज़्यादा पुश कर दिया क्योंकि मुझे इसका जजमेंट अभी तक आया नहीं है ये ल्यूब को किस तरह यूज़ करते हैं, तो मैंने ज़्यादा ल्यूब अप्लाई कर दिया हूँ। तो सबसे पहले इसको हम मिक्स कर लेते हैं। तो जैसे आपने देखा मुझसे ज़्यादा ल्यूब अप्लाई हो गया, क्योंकि ये काफ़ी थिन ल्यूब है, जैसे कि आपको बताया था ये वेट वन है और ये फुल्ली लोडेड है। और जो सबसे बड़ी गलती मैंने करा वो मैंने इसको वन हैंड से होल्ड किया था, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस में देखा वो इसी तरह होल्ड करते हैं, लेकिन आपको इस तरह होल्ड नहीं करना है, क्योंकि आप इस तरह होल्ड कर रहे हैं तो आपके जो बैक साइड में, थंब साइड में जो आप पुश करते हैं जहाँ से, यहाँ पे आप ज़्यादा प्रेशर गलती से लगा सकते हैं, जो कि मेरे केस में हुआ था। और अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको कोई टेबल वगैरह का यूज़ करना है। सबसे पहले आप कोई टेबल टेबल पर रख दीजिए और जो ल्यूब है उसको आप दोनों हाथ से इस तरह होल्ड करके अप्लाई कीजिए, जिससे कि बैक साइड में आपको ज़्यादा कंट्रोल मिल जाएगा और आप धीरे धीरे से अप्लाई कर पाएंगे। और जो गलती मुझसे हुई है वो आपसे नहीं होगी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर ल्यूब अप्लाई कर दिया हूँ। तो अगर आपको याद होगा इसमें से बहुत ज़्यादा रफ साउंड आ रही थी और ये काफ़ी रफली मूव भी कर रहा था और मुझे थोड़े बहुत लॉकअप्स भी फील हो रहे थे। अगर आपको वो पार्ट देखना है तो आप रिवाइंड करके वो पार्ट देख सकते हैं जहाँ पे मैंने इसको मूव करके बताया था ल्यूब अप्लाई करने से पहले। और अभी मैंने ल्यूब अप्लाई कर दिया हो तो इसको मैं मूव करके देख लेता हूँ। तो जैसे कि आपको याद होगा पहले बहुत ज़्यादा रफ साउंड आ रही थी इसमें से, लेकिन ल्यूब अप्लाई करने के बाद ये जो साउंड इशू था ये भी हट चुका है। अभी बहुत कम नॉइज़ आ रही है और जब भी आपको नॉइज़ सुनाई दे रही है वो थोड़ी सी स्टिकी टाइप की है, आप देख सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर मैंने ल्यूब अप्लाई किया हूँ तो वो थोड़ा सा स्टिकी स्टिकीनेस आ जाता है ल्यूब अप्लाई करने के बाद। और पहले बहुत ज़्यादा रफली मूव कर रहा था जो कि अभी नहीं है, अभी बहुत ज़्यादा स्मूथली और फ्रीली मूव कर रहा है। और जो पहले मुझे लॉकअप इशू आ रहे थे वो लॉकअप इशू भी इसमें से हट चुके हैं। स्पीड की बात करें तो आप देख ही सकते हैं काफ़ी इसकी स्पीड एनहांस हो गई है ल्यूब अप्लाई करने के बाद।
ल्यूब का यूज़ हो जाने के बाद सबसे पहले आपको एक ग्रीन कलर की टिप निकाल लेना है और जो ट्रांसपेरेंसी टिप थी जो हमने स्टार्टिंग में निकालते हैं इसे वापस से लगा देना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चांसेस है कि आपसे गलती से प्रेस हो जाए और जो ल्यूब है वो वेस्ट हो जाएगा। और सेकंड चीज़ है कि आप अगर इसको ओपन छोड़ देंगे तो अंदर जो ल्यूब है वो कुछ समय के बाद ड्राई हो जाएगा। तो ये इशू से बचने के लिए आपको जो ट्रांसपेरेंसी टिप है इसको वापस अप्लाई कर देना है और इसको निकालने के टाइम पर आपको ये जो सीरींज है इसको वर्टिकली ही पकड़ना है जिससे कि ये स्पिल ना हो जाए। और इसको वर्टिकली पकड़ने के बाद इसको आपको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना है और केयरफुली करना है जिससे कि ये स्पिल ना हो जाए, क्योंकि आप देख सकते हैं ये अभी भी फुल है। तो इसको मैं केयरफुली यहाँ पे निकालता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ग्रीन कलर की टिप से अभी भी ये ड्रॉपलेट्स निकल रहे हैं। तो इसको पूरा ड्रॉपलेट्स निकालने के बाद जो ट्रांसपेरेंट टिप है उसको मैं अप्लाई करूँगा। तो इसमें से मैंने पूरा जो ल्यूब है निकाल लिया हूँ, तो इसको बाजू में रख देते हैं और हमारी जो अभी टिप है ट्रांसपेरेंट कलर की इसको वापस से लगा देते हैं। तो यही था वेलोसिटी ल्यूब का रिव्यू। इसको अप्लाई करने के बाद मेरा क्यूब काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है और स्पीड भी काफ़ी बढ़ चुकी है। तो ओवरऑल क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी बढ़िया ल्यूब है। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा, आप इसको ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। और मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, नॉर्मल लिंक अफिलिएट नहीं है, अगर आप डायरेक्ट भी ऐप से जाएंगे तो सेम ही बात होने वाली है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की रूबिक्स क्यूब और उनसे रिलेटेड एक्सेसरीज़ की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.